हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel KEYOF SUCCESS में। दोस्तों ये परसेंटेज का पार्ट फोर है, ठीक है। परसेंटेज का पार्ट फोर वीडियो है। इसके पहले पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री जो है हमने अपलोड कर दिया है और बिल्कुल हम बेसिक से बता रहे हैं। पार्ट वन जो है वो पूरा बेसिक उसमें बताए हैं, तो जो भी पार्ट वन को नहीं देखे हैं तो जाकर पहले पार्ट वन को देख लीजिएगा। इसके बाद जो है वो पार्ट टू, पार्ट थ्री और फिर पार्ट फोर आप लोग देखिएगा, ठीक है। तब आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। और हम यहाँ पे जो वही चीज़ बता रहे हैं जो कि ssc gd में जो है वो पूछा जाएगा, ठीक है, क्योंकि टाइम बहुत कम है आपके पास में, केवल और केवल मात्र दो महीने का समय है, ठीक है ना। तो आपके पास में दो महीना है और दो महीना में आपको चार सब्जेक्ट को जो है वो क्लियर करना है, ठीक है। तो आपको किस तरह से पढ़ाई करना चाहिए, ठीक है, पूरा strategy हम इस वीडियो में लेकर चलेंगे और हम पूरा आपको हम इसमें पूरा बताएंगे भी कि किस तरह से आपको जो है वो आपको पढ़ाई करना है। और इसमें हम परसेंटेज अभी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। इसके पहले हम नंबर सिस्टम जो है वो हम खत्म कर दिए, ठीक है। नंबर सिस्टम में पार्ट छः को वीडियो बनाए नंबर सिस्टम का, ठीक है। और सिर्फ वही वाला आएगा क्वेश्चन जो हम वीडियो में बताएँ, ठीक है, उसी तरह का आएगा, उसी बेसिस पे बनेगा। बस आप लोग प्रैक्टिस करते रहना जो हम बता दिए हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप लोग ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा, ठीक है ना। देखो अभी परसेंटेज में चल रहा है क्या पार्ट फोर, ठीक है। टाइप वाइज क्वेश्चन हम करवा रहे हैं सारा का सारा, ठीक है। परसेंटेज में ये परसेंटेज का पार्ट फोर है, ठीक है। परसेंटेज का ये पार्ट फोर वीडियो है और इसके पहले पार्ट तीन को हम अपलोड कर दिए हैं, तो जाके प्लेलिस्ट में देख लेना, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको मैथ की नोट्स, ठीक है ना, जिनको भी अगर मैथ की नोट्स चाहिए, मैथ की नोट्स और रीजनिंग की नोट्स, ठीक है, मेरा अपना हैंड रिटन नोट्स, रीजनिंग की नोट्स और इसके साथ भी आपको हिंदी का भी नोट्स मिल जाएगा और जीके का नोट्स मिलेगा, ठीक है, जीके जीएस का नोट्स मिलेगा। तो कितना में मिल रहा है ये चारों सब्जेक्ट का जो है वो पहला, दूसरा और तीसरा और ये चौथा, ठीक है। इसके साथ में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको दिया जाएगा। दो हज़ार अठारह और दो हज़ार इक्कीस में जो क्वेश्चन आया था हर एक सब्जेक्ट का, उसको आपको यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ वही हम टॉपिक क्लियर करवाए हैं जो कि ssc gd में आपसे पूछा गया है, ठीक है। नोटिस में देख लीजिए, नोटिफिकेशन में कौन कौन सा टॉपिक आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। इसका हम अपने ग्रुप में शेयर भी कर दिए हैं कि मैथ में कौन कौन टॉपिक आपको पढ़ना है महत्वपूर्ण, रीजनिंग में कौन कौन टॉपिक पढ़ना है, हिंदी में कौन सा टॉपिक पढ़ना है और जीके में क्या क्या टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। तो ये सारे नोट, ये सारे चीज़ को जो है आपको पहले क्लियर कर देना होगा, ठीक है। तो देखो ये जो है चारों पांच, पांच प्रकार के जो नोट्स है, पांचों नोट्स जो है वो हम कितना में दे रहे हैं आपको, मात्र कितना में, रुपीज़ वन ट्वेंटी नाइन में, ठीक है। वन ट्वेंटी नाइन में जो है वो ये नोट्स हम आपको दे रहे हैं, ठीक है। तो अगर पांच सब्जेक्ट है कितना में, एक सौ उनतीस, मान लो कि चार सब्जेक्ट है, ये तो प्रैक्टिस के लिए है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मान लो कि चार सब्जेक्ट है, ठीक है। तो चार सब्जेक्ट आपको कितना मिल रहा है, एक सौ उनतीस रुपये में मिल रहा है। इसका मतलब यह है कि चार तीन बारह और चार का यानी कि तीस रुपया में जो है वो तीस रुपया में कितना एक सब्जेक्ट मिल रहा है, प्लस में आपको क्लास भी फ्री में कराया जा रहा है, ठीक है। तो तीस रुपया में एक सब्जेक्ट, अगर तीस रुपया में मैथ का, तीस रुपया में रीजनिंग का, तीस रुपया में हिंदी और तीस रुपया में जीके का, तो आपको जो है वो बिल्कुल ज़्यादा लोड भी नहीं पड़ रहा है, ठीक है। और सभी लोग जो है इसको अच्छे से ए, मतलब परचेज भी कर सकते हैं, खरीदने में कोई दिक्कत किसी को नहीं होगी। ज़्यादा प्राइस नहीं है, एक सौ उनतीस रुपया में चार सब्जेक्ट आपको मिल जा रहा है, ठीक है। और बिल्कुल वही टॉपिक इसमें हम नोट्स में बनाए हैं जो कि आपको S S C G D exam में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो जो भी आपको लेना चाहते हैं तो इस इसको ज़रूर से ज़रूर परचेज कर लें और इसी पीडीएफ से जो है आप लोग स्टडी करें, आपका कोई नहीं रोकेगा, ठीक है ना। अस्सी क्वेश्चन आएगा तो अस्सी क्वेश्चन में जो है वो आप पचपन से साठ क्वेश्चन जो है आप कर पाओगे, ठीक है। पचपन से साठ क्वेश्चन आपको कोई नहीं रोकेगा। हम मेरा भी हमने भी दो हज़ार इक्कीस में एग्जाम दिया था तो मेरा मैथ में पहले पच्चीस क्वेश्चन पूछता था, तो मैथ में मेरा पच्चीस में से कितना आया था, पच्चीस में से आपका चौबीस मेरा आ गया था और रीजनिंग में पच्चीस में पच्चीस आया था, ठीक है ना। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर जो है वो मैथ और रीजनिंग का नोट्स बनाया है। तो जो भी लेने के लिए हैं आप लोग हमें व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, व्हाट्सअप नंबर हम दे देंगे इस वीडियो में या फिर डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग जाके कर लेना, ठीक है। चलो अब क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जो भी क्लास है आज, आज का क्लास परसेंटेज का, एक बार अपने दोस्तों के पास में ज़रूर इस क्लास को शेयर कर देना, ठीक है, जो भी ssc gd की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो लिखेंगे नहीं, आपको क्वेश्चन उधर दिखाई दे देगा, ठीक है। अभी हमको दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन आप सबको दिखाई देगा, वहाँ पे क्वेश्चन उस साइड में लगा रहेगा और हम यहाँ पे आपका सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि हरीलाल ने चालीस चालीस प्रतिशत मशीनरी में, पच्चीस प्रतिशत बिल्डिंग में, पंद्रह परसेंट कच्चे सामान में तथा पाँच प्रतिशत फर्नीचर में खर्च किया। यदि उसके पास तेरह सौ पाँच रुपये बचे हो तो उसके पास कुल कितना धन था, ठीक है ना। यहाँ पे खर्चा का परसेंटेज दे दिया, ठीक है ना, कितना कितना परसेंट जो है वो खर्चा किया है, ठीक है, कितना कितना परसेंट वो खर्चा किया है और वो उसके पास में लास्ट में जो है वो तेरह सौ पाँच रुपये बच जा रहा है, ठीक है। तो उसका कुल धन यानी कि कुल वो कितना कमाता है वो इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो पहले लिखते हैं कि खर्चा जो है वो कितना किया, खर्चा परसेंट में, ठीक है, खर्चा परसेंट में कितना कितना किया। देखते हैं पहले खर्चा कहाँ कहाँ किया है, चालीस प्रतिशत मशीनरी में किया है, चालीस परसेंट मशीनरी में किया है। इसके बाद फिर कहाँ पे किया है, पच्चीस प्रतिशत जो है वो बिल्डिंग में, पच्चीस परसेंट बिल्डिंग में खर्चा किया है। फिर बिल्डिंग के बाद फिर पंद्रह परसेंट जो है वो कच्चे सामान में तथा पाँच प्रतिशत फर्नीचर में, पंद्रह परसेंट कच्चा सामान में तथा पाँच प्रतिशत फर्नीचर में। तो टोटल इसका खर्चा कितना हो जाएगा, पंद्रह पाँच बीस, चालीस बीस साठ बीस अस्सी पाँच पचासी, यानी कि पचासी परसेंट जो है वो खर्चा कर देता है, ठीक है, पचासी परसेंट परसेंट ये खर्चा कर देता है। और इसके पास में बचता कितना है, बचत कितना हो रहा है, बचत हो रहा है इसके पास में तेरह सौ पाँच रुपये का बचत हो रहा है। तो बताओ कि खर्चा पचासी परसेंट कर रहा है तो कितना परसेंट ये बचाता होगा, ठीक है, बचाता होगा कितना परसेंट, तो बचाता कितना है, बचत कितना होता है कितना परसेंट का, तो सौ परसेंट में से पचासी को घटा देंगे तो पंद्रह परसेंट का इसका कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट का बचत हो जाएगा। हमको बचत कितना में है, रुपया में दिया गया है, बचत रुपया में दिया गया है, यहाँ पे हम परसेंट में निकाल लिए कि पंद्रह परसेंट ये क्या कर रहा है, बचा ले रहा है। तो यहाँ से हमको पता चल जाएगा कि पंद्रह परसेंट का मान कितना है, यहाँ पे तेरह सौ पाँच रुपया है। तो हमसे पूछा गया है कि कुल धन जो है वो उसके पास कुल धन कितना था, ठीक है, आपसे क्वेश्चन में यही पूछा कि कुल धन जो है उसके पास में कितना था, तो हमको पता है कि पंद्रह परसेंट का मान तेरह सौ पाँच रुपया है, तो हमको पाँच परसेंट का मान निकालना है। ठीक है, तो पाँच परसेंट को मान निकालने के लिए पहले तीन से हम इसमें डिवाइड करेंगे, तो कि तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव परसेंट आ जाएगा। तीन से जब डिवाइड करेंगे इसमें तो इधर भी हमको तीन से डिवाइड करना पड़ेगा। हम पहले ही बताए थे पार्ट टू वाले वीडियो में कि जब एक साइड तीन से डिवाइड करेंगे तो दूसरा साइड भी तीन से डिवाइड करना पड़ेगा, तब जाकर ये क्या हो जाएगा, इक्वल होगा। ठीक है, अगर इधर हम तीन से गुना करते तो इधर भी हमको तीन से गुना करना पड़ता। ठीक है, तो तीन से डिवाइड देंगे तो फाइव परसेंट, इधर तीन से डिवाइड देंगे तो तीन चौके बारह, तीन तीन नौ, तीन पच्चीस पंद्रह, यानी कि पाँच परसेंट का मान आ गया चार सौ पैंतीस रुपया। हमको कितना निकालना है, कुल धन, यानी कि कुल धन इसके पास में कितना होगा, हंड्रेड परसेंट का कुल धन होगा, है ना। तो हंड्रेड परसेंट को गुना करेंगे हम बीस में, बीस पच्चीस कितना हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ परसेंट। तो जब इधर बीस से गुना किए तो इधर भी हमको क्या बीस से गुना करना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे जीरो जीरो जीरो, पाँच दूनी दस के सोना हाथ में एक, तीन दूनी छः एक सात, चार दूनी आठ, यानी कि कितना हो जाएगा टोटल सतासी सौ। यानी कि उसके पास में कुल धन कितना था, हंड्रेड परसेंट उसके पास में धन था, तो कुल धन बराबर यानी कि सतासी सौ रुपया जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए वहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है वो आपको ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका सतासी सौ रुपया आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपको बनाना पड़ेगा। पहले क्या किया कि खर्चा टोटल निकालिए कि खर्चा कितना किया, पचासी परसेंट। जब आपके पास में सौ परसेंट आपके पास में सौ रुपया है जिसमें से पचासी रुपया खर्चा किया था तो बचत कितना होगा, पंद्रह परसेंट का बचत होगा। और इसी बचत को रुपया में दिया गया है क्वेश्चन में, तो पंद्रह परसेंट का मान यहाँ पे पता है हमको, पंद्रह परसेंट का मान तेरह सौ पाँच रुपया है, तो इसको हम फिर निकाल देंगे, पंद्रह परसेंट के मान पे पाँच परसेंट का निकालेंगे और फिर हंड्रेड परसेंट पे निकाल देंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा कुल धन। कुल धन कितने पास, कितना इसके पास में था, सतासी सौ रुपया था। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका बिल्कुल इसी प्रकार से इसी बेसिस पे आपका बनेगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या बोल रहा है कि एक आदमी ने अपने आमदनी का, ठीक है, एक आदमी जो है वो अपने आमदनी का यानी कि जितना वो उसका कमाता है, ठीक है, जितना वो कमाता है उसका जो है वो पैंतालीस प्रतिशत खाने में खर्च किया और पच्चीस प्रतिशत कपड़ा खरीदने में खर्च किया। अब यदि उसके पास में बारह सौ पचास रुपया बच गया हो तो उसकी कुल आमदनी क्या होगी, ठीक है, उसका कुल आमदनी जो होगा वो क्या होगा। तो पहले लिखते हैं कि खर्चा कितना किया ये, ठीक है, खर्चा जो है वो कितना किया उसके पास में। अब यदि उसके पास में बारह सौ पचास रुपये बच गया हो तो उसके कुल आमदनी क्या है। तो पहले लिखते हैं कि खर्चा कितना किया ये, ठीक है, खर्चा परसेंट में खर्चा कितना किया होगा ये। पहले कहाँ पे खर्च करता है, पैंतालीस प्रतिशत खाना पर खर्च करता है, ठीक है, पैंतालीस परसेंट जो है वो खाना पर खर्च करता है और प्लस में पच्चीस परसेंट किस पे खर्च कर देता है ये, कपड़ा के खरीदने में, ठीक है, कपड़ा खरीदता है पच्चीस परसेंट रुपया का, ठीक है। तो इसका जो टोटल खर्चा होगा वो कितना हो जाएगा, सत्तर परसेंट इसका टोटल खर्चा है। तो बचाता कितना है ये, जब सत्तर परसेंट खर्चा खर्चा करता है तो बचाता कितना है, तो हंड्रेड माइनस सत्तर यानी कि तीस परसेंट का ये बचत करता है, ठीक है, तीस परसेंट का बचत करता है। और आपसे क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि बचत दे दिया गया है, ठीक है, कि वो लास्ट में कितना बचाता है, बारह सौ पचास रुपये, यानी कि तीस परसेंट का मान, तीस परसेंट का मान बारह सौ पचास रुपया बच गया, ठीक है, बचत परसेंट में तीस और रुपया में बारह सौ पचास, यानी कि तीस परसेंट का मान बारह सौ पचास रुपया है। तो उसके कुल आमदनी क्या थी, कुल आमदनी आपसे पूछा है ना, तो इसका कितना निकाल देंगे, दस परसेंट इसका निकालेंगे, ठीक है, इसका कितना निकालेंगे, पहले दस परसेंट निकालेंगे तो दस परसेंट का मान कितना हो जाएगा, या फिर डायरेक्ट इसको हंड्रेड परसेंट का भी निकाल सकते हैं। तो तीस परसेंट का मान इतना है तो हंड्रेड परसेंट का मान कितना हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट का मान कितना हो जाएगा, तो बारह सौ पचास, ठीक है, बारह सौ पचास बटा में तीस और गुने कितना एक सौ, ठीक है, बारह सौ पचास बटा में तीस और गुने एक सौ, ये हो जाएगा आपका जो है वो तीस परसेंट है, ठीक है, तीस परसेंट है तो कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो इसको काटेंगे तो बारह पचास बटा में ये जीरो है तो यहाँ पे दो जीरो हो जाएगा, बटा में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। जब इसको हम रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये चार हज़ार तीन चौका बारह, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, तीन छः अठारह, चार एक छः छः बटे दो पूर्णांक तीन, ठीक है, इतना रुपया का जो है वो बचत करेगा। चार हज़ार एक सौ छियासठ बटे दो पूर्णांक दो बटे तीन का जो है वो इतना रुपया का जो है वो ये बचत कर लेगा, ठीक है। इसका सॉरी इतना ये किसका था, ये आमदनी था इतना रुपया, ठीक है, चार हज़ार एक सौ छियासठ पूर्णांक दो बटे तीन जो है वो इसका कुल आमदनी था, ठीक है। तो आपको इस प्रकार से निकालना, पहले खर्चा परसेंट फिर बचत। अगर बचत दे दिया है रुपया में तो बचत को ही यहाँ पे तीस परसेंट का मान लेंगे, ठीक है। अगर खर्चा दे देता है कि खर्चा रुपया में इतना करता है तो सत्तर परसेंट बराबर उतना हो जाता है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन में ये समझना है कि खर्चा कितना परसेंट कर रहा है और वही क्वेश्चन में दिया है रुपया में, ठीक है, परसेंट और रुपया, ठीक है, ये दोनों क्या हो जाएगा एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। तो इसी पे हम निकाल लेंगे कितना, हंड्रेड परसेंट का मान निकाल गए, चार सौ एक, चार हज़ार एक सौ छियासठ रुपया जो है वो इसका क्या हो जाएगा, आमदनी हो जाएगा, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन भी आपका बिल्कुल इसी प्रकार का है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि एक व्यवसाय में, एक व्यवसाय में, ठीक है ना, कोई एक आदमी है जो व्यापारी, व्यापारी करता है, ठीक है, बिजनेसमैन है, तो उसके एक व्यवसाय में पंद्रह प्रतिशत कर्मचारियों का बोनस देने में खर्चा किया, ठीक है। दिवाली का समय था, कोई बिजनेस जो करता है उसमें क्या हो जाता है, बोनस देना पड़ता है, ठीक है, अपने कर्मचारी को जितने भी वहाँ पे स्टाफ लोग हैं उनको बोनस के रूप में जो है वो पंद्रह परसेंट खर्च, खर्चा कर दिया और पैंतालीस प्रतिशत मालिक ने खर्चा किया, ठीक है। खर्चा पहले निकालेंगे, खर्चा कितना किया, खर्चा वो भी निकलेगा किसमें, परसेंट में, खर्चा परसेंट में, तो पंद्रह परसेंट जो है वो किसमें, बोनस के रूप में, और पैंतालीस परसेंट मालिक ने खर्च कर दिया, पैंतालीस परसेंट मालिक ने खर्च कर दिया, तो टोटल खर्च कितना हो जाएगा, पैंतालीस और पाँच पचास दस, साठ परसेंट जो है वो खर्चा कर दिया, ठीक है। साठ परसेंट क्या कर दिया, ये खर्चा कर दिया। इसके बाद क्वेश्चन आगे क्या बोल रहा है कि तथा शेष बत्तीस सौ रुपया बैंक में जमा कर दिया, तो कुल नाफा निकालिए, ठीक है। बत्तीस सौ रुपया में बत्तीस सौ रुपया जो है वो बैंक में जमा कर दिया, तो कुल नफ़ा निकालिए। नफ़ा का मतलब क्या हो जाएगा, यानी कि कुल नफ़ा का मतलब कि घाटा, ठीक है, घाटा या नफ़ा यही होता है, ठीक है। तो कुल उसका जो है वो नफ़ा निकालना पड़ेगा। तो कुल बचत कितना है, कुल बचत इसका कितना हो जाएगा, खर्चा किया है साठ परसेंट, तो बचत कितना कर रहा है ये, बचत कितना कर रहा है चालीस परसेंट, ठीक है। खर्चा कर रहा है चालीस, खर्चा कर रहा है साठ परसेंट, तो बचा रहा है कितना ये चालीस परसेंट। और यही जो बचा हुआ पैसा है वो कहाँ जाकर जमा कर देता है, बत्तीस सौ रुपया जो है वो आपको बैंक में जमा कर देता है। तो, तो इसका जो है कुल आमदनी जो होगा वो क्या हो जाएगा, ठीक है, कुल आमदनी इसका निकालना है, ठीक है ना। तो जब बचत है चालीस परसेंट और चालीस परसेंट यही पैसा जो है वो आपको जाकर बैंक में जमा कर देता है, इसका मतलब यह है <coughs> <coughs> चालीस परसेंट का मान कितना है आपका, बत्तीस सौ रुपया है। तो यहाँ से आपको निकालना होगा बीस परसेंट का मान, ठीक है। तो बीस में दो से हम डिवाइड करेंगे तो बीस परसेंट का मान निकल जाएगा, ठीक है, बीस परसेंट का मान। तो इधर भी हमको दो से डिवाइड करना पड़ेगा, तो बीस परसेंट का मान कितना हो जाएगा, सोलह सौ रुपया, ठीक है। बीस परसेंट का मान कितना, सोलह सौ रुपया आपको निकालना है। टोटल खर्चा यानी सॉरी टोटल इसका आमदनी निकालना है तो पाँच से गुना करेंगे, हंड्रेड परसेंट टोटल आमदनी होता है, तो इधर पाँच से गुना करेंगे तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। इधर भी आपको पाँच से गुना करना पड़ेगा तो सोलह पच्चीस अस्सी पर दो जीरो, यानी कि आठ हज़ार रुपया जो है उसका पूरा आमदनी था, ये आठ हज़ार रुपया कमाता था, ठीक है। हंड्रेड परसेंट का मान कितना हो गया, आठ हज़ार रुपया। देखिए वहाँ पे ऑप्शन लगाइए, देखिए और ऑप्शन पे टिक लगाइए, ठीक है। आठ हज़ार रुपया यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक बार वीडियो को जैसे इस टाइप का जो क्वेश्चन ये हम तीसरा टाइप बता रहे हैं, ठीक है, इसी टाइप में ये तीसरा क्वेश्चन है। तो जब एक दो टाइप का क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए तो वीडियो को रोक लीजिए और रोकने के बाद जो है इस, इसको फिर से जो है आप अपने ढंग से सोल्यूशन इसको कीजिए, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है बिल्कुल आपका इसी प्रकार का, ठीक है ना। देखिए हम टाइप वाइज क्वेश्चन करवा रहे हैं और एक टाइप का जो है क्वेश्चन, जैसे टाइप ये है, अभी ये टाइप एक ही टाइप चल रहा है, ठीक है ना। तो इस टाइप का क्वेश्चन कम से कम पाँच छः क्वेश्चन करवा देंगे ताकि आपको जो है वो बनाते बनाते प्रैक्टिस हो जाए और कन्फ्यूजन जो है वो ना हो किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे कि एक व्यक्ति अपने आय का बारह प्रतिशत मनोरंजन पर, पच्चीस प्रतिशत कपड़ा पर तथा अठारह प्रतिशत खाने पर खर्च करता है, ठीक है। तो ये पहले खर्च निकालो, ठीक है। खर्च जो है वो क्या कहाँ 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 करता है, पंद्रह प्रतिशत मनोरंजन पर, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत मनोरंजन पर। मनोरंजन करने का मतलब कहीं जाता होगा खेलने, सिनेमा देखने, इधर उधर जाता होगा मनोरंजन पर इन, ठीक है। फिर पच्चीस प्रतिशत जो है वो कपड़ा पर खर्चा करता है, पच्चीस परसेंट कपड़ा पर खर्चा कर दिया, तथा अठारह परसेंट जो है वो खाने पर खर्चा करता है, अठारह परसेंट खाना पर खर्चा करता है। तो टोटल इसका खर्च कितना हो जाएगा, अठारह दो बीस और दस तीस, यानी कि पचपन परसेंट, ठीक है। खर्च कितना किया ये, खर्च कितना किया है पचपन पचपन परसेंट, तो बचत कितना कर रहा है, सौ में से इसको पचपन को घटा देंगे तो कितना बचत करेगा ये, पैंतालीस परसेंट का ये बचत कर रहा है। आगे क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, तथा माह के अंत में पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये की बचत करता है, यानी कि बचत पैंतालीस परसेंट, परसेंट में पैंतालीस परसेंट और रुपया में आपको कितना दिया है पैंतालीस परसेंट, कितना बचा रहा है ये, तेरह सौ पचहत्तर, सॉरी पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये बचा रहा है, ठीक है। पंद्रह सौ पचहत्तर रुपया का लास्ट में बचत कर रहा है, यानी कि रुपया में कहे तो पंद्रह सौ पचहत्तर और परसेंट में कहे तो पैंतालीस परसेंट बचत कर रहा है, ठीक है ना। ये दोनों क्या हो जाएगा एक दूसरे के बराबर, यही आपको समझना है, ठीक है। ये भी बचत है और ये भी बचत है, तो बचत तो क्या हो जाएगा एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। कहने का मतलब कि पैंतालीस परसेंट का मान कितना है, पंद्रह सौ पचहत्तर रुपया है। तो इसका जो है कुल आय ज्ञात करना है, इनकी कुल आमदनी क्या हो जाएगा, ठीक है। तो कुल आमदनी ज्ञात करने के लिए हमको हंड्रेड परसेंट का मान निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम नौ से डिवाइड करते हैं, ठीक है। नौ से डिवाइड करेंगे तो पाँच परसेंट का मान निकल जाएगा। तो हमको इधर भी नौ से डिवाइड करना पड़ेगा। जब इधर नौ से डिवाइड किए तो इधर भी नौ से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। जब इधर गुना करते तो इधर भी गुना हो जाता है, ठीक है। तो नौ से दोनों तरफ में डिवाइड करेंगे तो इसका कितना आ जाएगा, इसका मान फाइव परसेंट का मान आपका कितना आ जाएगा, तो डिवाइड करते हैं, नौ एकम नौ, छः बच जाएगा नौ सते तिरसठ, नौ पचे पैंतालीस, यानी कि पाँच परसेंट का मान आ गया एक सौ पचहत्तर रुपया, ठीक है। पाँच परसेंट का मान कितना आ गया है, एक सौ पचहत्तर रुपया आ गया है। हमको कुल आय निकालना है, यानी कि हंड्रेड परसेंट का मान निकालना है, तो इसमें बीस से गुना कर देंगे तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का आ जाएगा। तो जब इधर बीस से गुना किए हैं तो इधर भी क्या करना पड़ेगा, बीस से गुना करना पड़ेगा। तो हंड्रेड परसेंट का मान जब इधर हम बीस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ दूनी तीन सौ होता है और पच्चीस दूनी पचास, यानी कि पैंतीस सौ रुपया आपका हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस सौ रुपया जो है वो आपका ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। ये इसका आमदनी कितना था, पैंतीस सौ रुपया। ऑप्शन देखिए और टिक लगाइए ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जिनका जिनका है उनका बिल्कुल ही सही जवाब है, ठीक है। और हम यहाँ पे साइड हो जा रहे हैं ताकि आप लोग हर क्वेश्चन का जो है स्क्रीनशॉट ले लो और आप अपना नोट्स जो है वो बनाते चलो साथ साथ में, ठीक है ना। इस टाइप का ये जो देखो ये जो है वो चौथा क्वेश्चन था, एक टाइप का ये चौथा क्वेश्चन था। अब चलते हैं थोड़ा सा दूसरा टाइप, ठीक है ना। टाइप यहाँ से हम चेंज कर देते हैं, ठीक है। टाइप यहाँ से आपका चेंज हो जाता है। देखो टाइप नंबर सेकंड, आज का ये टाइप नंबर सेकंड है, ये टाइप यहाँ से आपका चेंज हुआ क्वेश्चन का, ठीक है। एक टाइप का हम चार क्वेश्चन बता दिए, अब आपको जो है उस ऐसे ऐसे क्वेश्चन में कंफ्यूजन नहीं होगा। वैसा ऐसा क्वेश्चन खोजिए किसी भी बुक से, ठीक है, कोई भी बुक से खोज लीजिए और आप सोल्व कीजिए, पक्का आपसे बनेगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, एक व्यक्ति अपने आय का 20 प्रतिशत घर के किराए पर तथा शेष का 25 प्रतिशत खाने पर तथा शेष का 10 परसेंट शिक्षा पर खर्च करता है तथा माह के अंत में चौवन सौ रुपये की बचत करता है, तो कुल आय ज्ञात करो, ठीक है ना। तो कुल आय इसका ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसका भी बिल्कुल उसी प्रकार से होगा, लेकिन यहाँ पे क्या है कि चौवन सौ रुपया की बचत करता है, ठीक है ना, चौवन सौ रुपया बचत करता है और शेष आय का, ठीक है, शेष इतना पर और शेष का इसमें देखो क्या है क्वेश्चन में थोड़ा सा देख लेना, समझ लेना, ठीक है ना। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक व्यक्ति अपने आय का 20 प्रतिशत घर पर खर्चा करता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे एक छोटा सा एग्जांपल लेकर समझते हैं, मान लीजिए कि सौ रुपया कमाता है तो इसमें से ये बीस परसेंट कितना घर पर, बीस प्रतिशत यानी कि बीस रुपया जो है वो घर पर खर्चा करता है, बीस रुपया घर पर खर्चा करता है, ठीक है, घर पर, घर के किराए पर तथा शेष का पच्चीस प्रतिशत। अब शेष का यानी कि सौ रुपया में से बीस रुपया खर्चा कर दिया तो बचा इसके पास कितना रुपया, अस्सी रुपया। अब अस्सी रुपया में से जो है वो पच्चीस रुपया किस पे खर्चा करता है, खाना पर। अस्सी रुपया में से पच्चीस रुपया खाना पर खर्चा करता है, तो अब इसके पास में कितना बच गया, तो अब इसके पास में बच गया पचपन और पाँच, पचपन पर, पचपन रुपया बच गया, ठीक है ना, पचपन रुपया इसके पास में बच गया। फिर आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि तथा शेष का दस परसेंट यानी कि पचपन रुपया का, पचपन रुपया का जो है वो दस परसेंट, ठीक है, पचपन का दस परसेंट जो है वो कितना खर्च करता है, तो पचपन का दस परसेंट कितना हो जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव होगा। जैसे अस्सी का पच्चीस परसेंट पच्चीस से नहीं होगा, ठीक है, अस्सी का पच्चीस परसेंट हमको निकालना पड़ेगा कि अस्सी का पच्चीस परसेंट जो होगा वो क्या होगा, तो पच्चीस चौके सौ और चार से ही कट जाएगा, चार दूनी आठ यानी कि बीस, यानी कि अस्सी में से बीस घटेगा, ठीक है ना, पच्चीस, अस्सी का पच्चीस परसेंट निकालना पड़ेगा इस तरह से, यानी कि जितना खर्चा किया फिर उस शेष बचा उसका फिर उतना परसेंट, फिर शेष बचा फिर उसका उतना परसेंट निकालना पड़ेगा, ठीक है। इसके जो पहले वाला टाइप था इस तरह का उसमें क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, बस सौ रुपये में से कमाया और उसमें से खर्चा किए जा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे शेष वाला जब क्वेश्चन रहेगा तो इसको कैसे सॉल्व करना है, इसका हम दो मेथड बताएंगे, ठीक है, दो मेथड, एक शॉर्ट मेथड और एक जैसे कि आप लोग एक्स वाई जेड मान के बनाते हैं या फिर सौ मान के बनाते हैं, ठीक है ना। तो माना कि इसका टोटल आय कितना है, ठीक है, माना कि इसका टोटल आय कितना है, टोटल आय, टोटल आय जो है वो सौ रुपया है, ठीक है। माना कि टोटल आय कितना है उस व्यक्ति का, सौ रुपया है, और सौ का बीस प्रतिशत घर के किराए पर, यानी कि सौ का, सौ का बीस परसेंट जो है वो घर के किराए पर, यानी कि कितना खर्चा, कितना बचा, अस्सी रुपया बचा, ठीक है ना, अस्सी रुपया बचा है, अभी अभी भी अस्सी रुपया बचा हुआ है, ठीक है, अस्सी रुपया यहाँ पे बचा हुआ है। तथा फिर अस्सी का पच्चीस प्रतिशत खाने पर, ठीक है, फिर अस्सी का यानी कि शेष, शेष यहाँ पे बोला जा रहा है कि शेष अस्सी का पच्चीस परसेंट जो है वो खाने पर, तो अस्सी का पच्चीस परसेंट कितना होगा, अस्सी का पच्चीस परसेंट कितना हो जाएगा, बीस होगा, ठीक है। तो अस्सी का पच्चीस परसेंट बीस होगा, निकालना पड़ेगा इसको, तो अस्सी माइनस बीस यानी कि अब के कितना बच गया, अब साठ रुपये बचा हुआ है, ठीक है, साठ रुपये बचा हुआ है, ठीक है। फिर कहाँ पे करता है, साठ का दस परसेंट जो है वो शिक्षा पर, ठीक है, साठ रुपये बचा तो फिर शेष, शेष साठ का दस परसेंट जो है वो शिक्षा पर खर्चा करता है, तो साठ का दस परसेंट कितना होगा, छः होगा, यानी कि चौवन रुपया अब बचा है, यानी कि टोटल इसके पास में कितना बचा हुआ है, चौवन रुपया, ठीक है। उतना खर्चा करने के बाद इसके पास में टोटल कितना बच रहा है, चौवन बच रहा है, ठीक है। चौवन रुपया ये सौ मान के बनाए हैं तब ये कितना बच रहा है, चौवन मान, चौवन बच रहा है। लेकिन रियल में क्वेश्चन में कितना क्या बोल रहा है कि तथा माह के अंत में जो है उसके पास में चौवन सौ रुपया बच रहा है, तो ये जो चौवन है वो किसके बराबर है, चौवन सौ के बराबर है, ठीक है। चौवन जो है वो चौवन सौ के बराबर है, यानी कि एक जो है वो एक का मान कितना है, एक का मान, एक का वैल्यू यहाँ पे कितना आ रहा है, सौ रुपया आ रहा है, ठीक है। एक का वैल्यू कितना आ रहा है, सौ रुपया। देखो ये भी चौवन रुपया बचा और क्वेश्चन के अनुसार भी चौवन सौ रुपया बच रहा है, ठीक है, अंतिम में, ठीक है। तो एक का वैल्यू कितना है, सौ रुपया है, तो इसका क्या निकालना था कि कुल आय, तो हम कुल आय इसका कितना माने हैं, सौ माने हैं, तो एक का वैल्यू सौ है तो सौ का वैल्यू कितना हो जाएगा, सौ का वैल्यू कितना होगा, सौ गुने सौ, यानी कि कितना, दस हज़ार, ठीक है, दस हज़ार रुपया जो है वो इसका क्या हो जाएगा, टोटल आय हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन जब इस तरह से आप क्वेश्चन कीजिएगा एग्जाम में तो जो आपके समय जो है वो बहुत बर्बाद होगा, तो इस तरह से नहीं करना, ठीक है। इसको जस्ट हम समझा दिए कॉन्सेप्ट के, ठीक है, कॉन्सेप्ट के तौर पे जो है वो इसको हम इस सॉल्यूशन को समझा दिए। आपको कैसे करना है स्मार्ट तरीका से। देखो कितना बचा रहा है वो, चौवन सौ बचा रहा है, देखना यहाँ पे ध्यान से कितना बता रहा है, चौवन सौ, तो चौवन सौ यहाँ पे चौवन सौ लिखेंगे, ठीक है। गुना में कितना खर्चा कर रहा है सौ में से, पहला बार कितना खर्चा कर रहा है, बीस परसेंट खर्चा कर रहा है, ठीक है। सौ में से जब वो बीस परसेंट खर्चा कर रहा है तो बच कितना रहा है, अस्सी बच रहा है, ठीक है। सौ में से बीस खर्चा कर रहा है तो अस्सी बच रहा है। फिर सौ में से कितना खर्चा कर रहा है ये, पच्चीस परसेंट फिर खर्चा कर रहा है, ठीक है। पहले बीस खर्चा किया तो सौ में से बीस को घटाएंगे तो अस्सी, फिर पच्चीस किया तो सौ ऊपर, और पच्चीस सौ में से पच्चीस घटाएंगे तो पचहत्तर, फिर अब की खर्चा किया दस तो सौ में से दस को घटाएंगे तब नब्बे, ठीक है ना। यानी कि जितना बचत हुआ वो सब कहाँ जाएगा, नीचे नीचे लिखा जाएगा और सौ सौ जो है वो ऊपर लिखाएगा, ठीक है। अस्सी क्यों लिखें, क्योंकि पहला बार वो बीस परसेंट खर्चा कर रहा है तो सौ में से बीस अस्सी, फिर पच्चीस परसेंट खर्चा कर रहा है तो सौ में से पच्चीस तो पचहत्तर, फिर दस परसेंट खर्चा कर रहा है तो सौ में से दस तब नब्बे, ठीक है। बस इसको आप लोग काट देना है, आपका सोल्यूशन जो है वो हो जाएगा, ठीक है। देखो इसको काटते हैं, पच्चीस दिया सॉरी पच्चीस चौके सौ और पच्चीस दिया पचहत्तर, ठीक है। ये कटेगा तीन से, इसको काटेंगे अट्ठारह तीन चौवन होता है तो अठारह सौ बार में कट जाएगा ये, और इसको जीरो से एक जीरो कटेगा और ये नौ से इसको काटेंगे नौ दूनी अठारह बीस बार में, बीस चौके अस्सी और चार से चार ये कट जाएगा। अब क्या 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 बचा है, ऊपर में सौ और ऊपर में सौ बचा है, तो सौ में सौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस हज़ार जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा बस। तो इसका सॉल्यूशन जो है मात्र इतना में हो गया, ठीक है, एक लाइन में जो होगा आपका सॉल्यूशन हो गया। ये हम सिर्फ कॉन्सेप्ट के लिए बताए थे और ये सेकंड मेथड आपका हो गया। जब भी ये शेष वाला क्वेश्चन आएगा तो आपको इस तरह से बनाना है, बचत को लिख देंगे कितना कितना खर्चा कर रहा है, तो सौ में से जितना वो परसेंट खर्चा कर रहा है उतना घटा के नीचे लिखेंगे, फिर घटा के नीचे लिखेंगे, यहाँ पर भी घटा के नीचे लिख देना है, ठीक है ना। अब आप लोग समझ गए होंगे। चलिए इसी प्रकार का एक और क्वेश्चन लेकर आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है वो इस प्रकार से है, इसको आप लोग सोल्व कीजिएगा, ठीक है ना। चलो देख लो इसको। अगला क्वेश्चन जो है आपका क्या बोल रहा है कि एक लाइब्रेरी में, ठीक है, एक लाइब्रेरी जो है वो एक पुस्तकालय है, ठीक है, एक पुस्तकालय में बीस परसेंट जो है वो कौन सा सब्जेक्ट का किताब है, एक लाइब्रेरी में बीस परसेंट जो है वो हिंदी का है, ठीक है, बीस परसेंट किताबें जो है वो हिंदी की, शेष का पचास प्रतिशत अंग्रेजी की तथा शेष का तीस प्रतिशत फ्रेंच भाषा में है तथा तिरसठ सौ किताबें जो है वो अन्य भाषा में है। तो उस लाइब्रेरी में कुल कितनी किताबें हैं, ठीक है। तो चलो अब हम कॉन्सेप्ट एक बार पहला वीडियो में बता दिए, अब खाली स्मार्ट वर्क से बनाएंगे, ठीक है ना, स्मार्ट ट्रिक, क्योंकि साठ मिनट आपको साठ मिनट में अस्सी क्वेश्चन करना है, ठीक है ना। तो चलो कितना बच रहा है यहाँ पे, तथा तिरसठ सौ किताबें जो है वो अन्य भाषा में है। तो सबसे पहले लिखेंगे तिरसठ सौ गुना में ऊपर में सौ कितना है, बीस प्रतिशत किताब हिंदी के है तो सौ में से बीस घटेगा तो अस्सी। इसके बाद फिर लिखते हैं कि सौ में से पचास प्रतिशत अंग्रेजी की है तो सौ में से पचास घटेगा तो कितना पचास, और फिर से यहाँ पे सौ लिखेंगे, फिर और सब और कौन सा है तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत जो है वो फ्रेंच में है तो सौ में से तीस तब सत्तर। अब इसको कर दो, इसको इसको काटते हैं, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, ये जीरो से ये जीरो और ये जीरो से ये जीरो, ठीक है, सतनामा तिरसठ नौ सौ यहाँ पे आ गया, ठीक है, नौ सौ आ गया। अब इसको कहाँ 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 काटेंगे, तो इसको काटते हैं, आठ से कट जाएगा, आठ कटेगा कि नहीं कटेगा, यहाँ पे इसको काटते हैं पहले, दो पच्चे दस दो चौके आठ। अब इसको काटेंगे चार से, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार पच्चे बीस, यानी दो सौ पच्चीस बार में कट जाएगा। अभी भी ये पाँच से ये वाला पाँच कट जाएगा। अब कोई भी कटने वाला कटने लायक नहीं है, तो यानी दो सौ पच्चीस और दस और यहाँ पे दस, यानी कि कितना हो जाएगा ये दो सौ पच्चीस और दस दहा की सौ, यानी कि दो सौ पच्चीस गुना में दस दहा सौ, यानी कितना हो जाएगा ये दो सौ पच्चीस पर दो गो जीरो, ठीक है। यानी कि कुल लाइब्रेरी में कितना बुक था, तो बाईस हज़ार पाँच सौ बुक जो था वो लाइब्रेरी में था, ठीक है। ऑप्शन नंबर देखिए और टिक लगाइए, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपका कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए, ठीक है, जितना कैलकुलेशन फास्ट होगा उतना ही जल्दी जो है आप क्वेश्चन को आप आंसर दे पाइएगा, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा आपका बाईस हज़ार पाँच सौ रुपया, सॉरी बाईस हज़ार पाँच सौ जो है वो पुस्तकालय में किताब टोटल थी, ठीक है। तो बस एक लाइन में जो है आपका आंसर जो है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है ना। तो आपको इसी वर्क से आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आप लोग कोशिश करना बनाने के लिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है आपका कि चैताली अपनी मासिक आय का 20 प्रतिशत भोजन पर खर्च करने के बाद शेष धनराशि का एक चौथाई बच्चों की शिक्षा पर और शेष धन का 50 प्रतिशत परिवहन व स्वास्थ्य पर खर्च करने के बाद प्रति माह पंद्रह सौ रुपया बचा लेती है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन सेम है, बस एक चौथाई, एक चौथाई का मतलब कितना, एक चौथाई का मतलब कितना होता है पच्चीस परसेंट, ठीक है। एक चौथाई का मतलब कितना है पच्चीस परसेंट, एक तिहाई का मतलब तैंतीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है ना। तो 25 परसेंट जो है वो धनराशि का 25 परसेंट बच्चों की शिक्षा पर और शेष धन का 50 प्रतिशत परिवहन व स्वास्थ्य पर खर्च करने के बाद प्रति माह पंद्रह सौ रुपया बचा लेता है, ठीक है ना। तो बचाता कितना है पंद्रह सौ रुपया। सौ में से पहला कितना खर्चा करता है ये बीस प्रतिशत भोजन पर खर्चा करता है, तो यानी कि अस्सी रुपये बचा, ठीक है। इसके बाद फिर शेष धनराशि का एक चौथाई यानी कि पच्चीस परसेंट जो है वो खर्चा करता है, तो कितना पच्चीस घटा देंगे सौ में से तो पचहत्तर बचेगा। और फिर कहाँ पे खर्च करती है पचास प्रतिशत परिवहन व स्वास्थ्य पर, तो पचास सौ में से पचास घटाएंगे तो पचास आ जाएगा, ठीक है। अब इसको क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, ये ये वाला से जीरो ये वाला कट जाएगा, पाँच से पाँच तिया पंद्रह, इसको पच्चीस बार में काटेंगे और इसको फिर पच्चीस चौके सौ, चार दूनी आठ और दो से ये वाला पचास बार में, यानी कि पचास और सौ बचा है, ऊपर में ये वाला पचास और यहाँ पे ये सौ बचा है, तो पचास में सौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा ये पाँच हज़ार, ठीक है। इसका आंसर कितना आ गया पाँच हज़ार रुपया जो है वो उसका कुल मासिक आया था। ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि इसको ए, मात्र तीस सेकंड में, ठीक है, तीस से पैंतीस सेकंड में जो है इसका सॉल्यूशन आप लोग ऐसे ऐसे क्वेश्चन को निकाल सकते हो, ठीक है। बिल्कुल स्मार्ट तरीका है। एक चौथाई का मतलब आपको समझा दिए, एक चौथाई का मतलब कितना होता है, एक चौथाई का मतलब पच्चीस परसेंट, ठीक है। परसेंट इसीलिए बोला जा रहा है कि पहले पहला जो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर पहला वीडियो देख लो। एक चौथाई का मतलब पच्चीस परसेंट होता है। अगर आधा बोलता कि वन बाई टू बोलता तो इसका कितना हो जाता फिफ्टी परसेंट। जैसे यहाँ पे पचास परसेंट साफ साफ बोले कि पचास परसेंट जो है परिवहन तथा स्वास्थ्य पर खर्चा करता है। अगर वहीं पे बोला जाता कि वन बाई टू, एक बाई दो, यानी कि एक बाई दो भाग जो है वो परिवहन और स्वास्थ्य पर खर्चा करता है, तो एक बाई दो भाग का मतलब कितना फिफ्टी परसेंट, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देख लेना आप लोग। एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर देना, ठीक है। अगर वीडियो समझ में आ रहा है आप सभी को तो वीडियो को अपने दोस्तों के पास में जरूर एकदम फैला देना और एक अच्छा सा कमेंट दे देना, ताकि एक कमेंट से हम लोग को क्या होता है मोटिवेट होता है और बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट जो है वो हम ढूंढ कर लाएंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन है आपका कि एक औरत ने कुछ नारंगी खरीदी जिसमें तेरह प्रतिशत नारंगी जो है वो सड़ गए। अब बचे हुए नारंगी का पचहत्तर प्रतिशत बच्चों को बांटने के बाद उस औरत के पास दो सौ इकसठ नारंगी बच गए, ठीक है। उस औरत के बाद कितना नारंगी बचा है दो सौ इकसठ नारंगी, और कितना सड़ गया तो तेरह प्रतिशत सड़ गया, यानी कि सौ में से तेरह को घटाएंगे तो एट्टी सेवन। और क्या है क्वेश्चन, और क्या हो गया कि नारंगी पचहत्तर प्रतिशत जो है बच्चों को बांट दिया, तो सौ में से पचहत्तर को घटा देंगे तो पच्चीस परसेंट बच जाएगा। इसके बाद और कुछ क्वेश्चन नहीं, और कुछ नहीं बोल रहा, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। यहाँ पे उन्नीस से उन्नीस तिया सतासी होता है, ठीक है। सतासी से ऐसे ये कट जाएगा, सत्या इक्कीस अड़तीस चौबीस, हाँ सतासी से ये तीन बार में कट जाएगा, ठीक है।
और ये पच्चीस से ये वाला चार बार में कटेगा, सब कट गया तो चार तीन बारह, बारह में सौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह सौ जो है वो उसके पास में टोटल बारह सौ नारंगी था, ठीक है, बारह सौ नारंगी आपका आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। बस छोटा सा इसका इतना बड़ा सॉल्यूशन भी नहीं है, छोटा सा सॉल्यूशन है। आप लोग अगर आपका कैलकुलेशन फास्ट है तो इसको पच्चीस से तीस सेकंड में भी बना सकते हैं, लेकिन जिसका कैलकुलेशन फास्ट नहीं है उसको पैंतीस से चालीस सेकंड इसको में लग जाएगा, ठीक है। तो बस आप लोग प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस जितना फास्ट रहेगा उतना ही जल्दी जो है आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो चलो एक इसी टाइप का एक और क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है ना, एक और क्वेश्चन लेते हैं हम। एक पुस्तक के पचास प्रतिशत पेज सफ़ेद हैं, शेष के चालीस प्रतिशत पेज हरे हैं तथा शेष के एक सौ पचास पेज जो है वो पीले हैं। तो बताइए पुस्तक में हरे रंग के कितने पृष्ठ हैं, ठीक है ना। इसमें बोला जा रहा है कि हरे रंग का जो है वो टोटल पृष्ठ कितना है। <coughs> देखो इसमें क्वेश्चन जो है वो सेम इसी प्रकार का है, लेकिन थोड़ा सा इसमें जो है वो कुछ बदलाव कर दिया, <coughs> ठीक है। क्वेश्चन में थोड़ा सा बस बदलाव कर दिया। क्या बदलाव किया है कि इसमें टोटल पृष्ठ नहीं पूछा है, ठीक है, टोटल पृष्ठ नहीं पूछा है, इसमें ये पूछ कि पुस्तक में जो है वो हरे रंग का कितने पृष्ठ है, ठीक है, हरा रंग का जो है वो कितना पृष्ठ है। तो सबसे पहले निकालेंगे कि इसमें कितना है, शेष बचा डेढ़ सौ पेज है, ठीक है, शेष कितना है डेढ़ सौ पेज है। इसमें से पचास प्रतिशत सफ़ेद है, तो सौ में से पचास सफ़ेद है यानी कि पचास बच गया, ठीक है। बाकी का चालीस प्रतिशत पेज जो है वो हरे हैं, तो चालीस प्रतिशत पेज हरा है तो बचा कितना साठ है। अब इसको सोल्व करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, पाँच से तीन बार में ये बीस बार में कट जाएगा, बीस पच्चे सौ, यानी कि टोटल पेज कितना है पाँच सौ जो है वो पृष्ठ है टोटल, ठीक है, पाँच सौ टोटल पृष्ठ है। अगर टोटल पेज पूछता तो आपका आंसर पाँच सौ होता, लेकिन यहाँ पे टोटल पृष्ठ आपसे नहीं पूछा है, पूछा गया है कि हरे रंग का कितना पृष्ठ है, ठीक है ना। तो हरे रंग का कितना पृष्ठ है ये हमको निकालना है, ठीक है। तो हमको पता चलेगा कि टोटल पृष्ठ कितना था पाँच सौ, यानी कि हंड्रेड परसेंट का मान कितना है पाँच सौ है, ठीक है। टोटल पृष्ठ हंड्रेड परसेंट और हंड्रेड परसेंट का मान कितना है पाँच सौ पृष्ठ, यानी कि पाँच सौ जो है वो पेजेज हैं, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि इसमें सफ़ेद पेज, ठीक है, सफ़ेद पेज कितना था पचास प्रतिशत। क्वेश्चन एक बार फिर से देख लेना, सफ़ेद पेज कितना है पचास प्रतिशत सफ़ेद पेज है, यानी कि अढ़ाई सौ जो है वो सफ़ेद पृष्ठ है, अढ़ाई सौ कितना है सफ़ेद वाला पेज है, ठीक है, अढ़ाई सौ पेज सफ़ेद है। तो बचा कितना है अब, बचा हुआ अढ़ाई सौ जो है वो अढ़ाई सौ मेरे पास और पेज बच गए। अभी यही अढ़ाई सौ में जो है वो आपको एक सौ पचास पेज पीला है, ये अढ़ाई सौ में दो सौ पचास पेज में एक सौ पचास पेज जो है वो पीला है, ठीक है, एक सौ पचास है ना, हाँ एक सौ पचास पेज पीला है, तो बच गया कितना। अब ये जो बचा हुआ पेज है ये तो बिल्कुल हरा ही होगा, क्योंकि इसमें तीन रंग के पेज था, कौन कौन, सफ़ेद वाला था, ठीक है, सफ़ेद था, हरा था और पीला था। तो हमको पता है कि सफ़ेद था अढ़ाई सौ पेज सफ़ेद था, और टोटल पेज कितना था पाँच सौ, पाँच सौ में से अढ़ाई सौ पेज सफ़ेद है और पीला वाला कितना है, पीला वाला जो बचा हुआ था वो डेढ़ सौ पेज है, ठीक है, डेढ़ सौ पेज है। तो बाकी जो बचेगा वो तो हरा ही पेज होगा, तो अढ़ाई सौ और डेढ़ सौ कितना हो जाएगा चार सौ, बाकी सौ गो पेज बच गया वो कितना होगा, हरा वाला पेज सौ गो है। तो यहाँ पे निकल गया सौ गो जो है वो हरा वाला पेज है। तो ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर जो है वो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बस थोड़ा सा क्वेश्चन चेंजिंग था, टोटल पृष्ठ आपसे नहीं पूछा था, बस यही पूछा गया था क्वेश्चन में कि आपका जो है वो हरा पेज कितना है, ठीक है।
<coughs> अगर इसी में सफ़ेद पेज पूछता तो सफ़ेद कितना रहता, अढ़ाई सौ पेज सफ़ेद होता, ठीक है। अब देखो यहाँ से अब कुछ और चेंज हो जाता है, ठीक है ना, यहाँ से अब जो टाइप है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये, ये बस अभी तक जितना जो हम दो टाइप बताए हैं बस अभी इतना ही आप लोग जो है वो ध्यान से इसको प्रैक्टिस करना। ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप अपने बुक में क्वेश्चन को खोजो और इसको जहाँ भी क्वेश्चन मिले ऐसा ऐसा क्वेश्चन को उसको सोल्व कर दो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब जो है नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन है आपका अगला क्वेश्चन इस प्रकार से रहेगा कि किसी गांव की जनसंख्या छियानवे सौ है, यदि पुरुषों की जनसंख्या में आठ प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या में पाँच प्रतिशत वृद्धि हो तब एक वर्ष बाद जनसंख्या जो है वो दस हज़ार दो सौ बहत्तर हो जाती है, तो पुरुषों की संख्या ज्ञात करो, ठीक है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन जो है वो आप नेक्स्ट क्लास में लेकर आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। और जो भी पीडीएफ नहीं खरीदें तो पीडीएफ के एक बार जरूर प्रोवाइड आप लोग खरीद लेना, ठीक है, ताकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ये जो सारा का सारा जो हम बता रहे हैं परसेंटेज या फिर जो भी चैप्टर हम बताएंगे वो सब हम अपने पीडीएफ से ही, अपने हैंड रिटन नोट्स से ही आपको हम बताने वाले हैं, ठीक है। तो हैंड रिटन नोट्स एक बार ले लोगे तो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो आपको फ़ायदा होने वाला है, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है और जिस सिर्फ वही पढ़ना है जो एक ही ssc gd में जो है वो आने वाला है क्वेश्चन, ठीक है गाइज। तो मिलेंगे किसी भी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद। और एक बार जरूर लाइक कर देना वीडियो को, अगर आपको अच्छी तरह से ये सारा का सारा क्वेश्चन जो है वो समझ में आ गया होगा तो एक लाइक कर देना, एक अच्छा सा सुंदर सा कमेंट कर देना, वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, ठीक है। तो गाइज जो भी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि जैसे ही मैथ या रीजनिंग का क्लास आए तो सबसे पहले आपको अपडेट हो जाए, आपको नोटिफिकेशन चला जाए। तो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।